किया है कोलन क्लासिफिकेशन। कोलन क्लासिफिकेशन को हम BLIS और DLIS उसको तीन भागों में बांटकर मैं कर रही हूँ। आज हमारी कोलन क्लासिफिकेशन की तीसरी क्लास है और मुझे लगता है कि आज हमारा ये सीसी यानी कोलन क्लासिफिकेशन खत्म हो जाएगी और कल से हम colon classification classification colon classification को हम BLIS और DL स्टार्ट करेंगे।
क्या है DDC यानी Dewey decimal जो BLIS और DLIS दोनों के लिए
कल मैं आपको जो पेपर कोलन क्लासिफिकेशन, ठीक है, जो BLIS वाले बच्चे हैं उनके लिए पेपर होता है सेवेंटी मार्क्स का और DLIS वाले बच्चे हैं उनके लिए पेपर हंड्रेड मार्क्स का है।
क्या है के तीन पार्ट होते हैं आपके।
सेवेंटी मार्क्स का क्यों है? क्योंकि थर्टी मार्क्स के उनके असाइनमेंट जाते हैं, वो भी आपके इसी में ऐड होते हैं। तो मैं आपको कोशिश कर रही हूँ कि शॉर्ट टाइम में किस प्रकार से हम लोग अपने पेपर को कम से कम पास तो अवश्य कर सकें। तो बच्चों, सबसे पहले जितने भी ऑफलाइन स्टूडेंट हैं जो एप्लीकेशन पे अपने बच्चों को मैसेज डाल दीजिए, क्लास स्टार्ट हो गई है। और जितने भी ऑनलाइन स्टूडेंट हैं, यूट्यूब पे हैं, उन सभी का मैं हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करूंगी। और जितने बच्चे लाइव हैं, मैं कहूंगी कि आप डबल बच्चे खो जाएं। आप लोगों ने कल वाली क्लास नहीं देखी है, कारण क्या है कि मैंने कल किसी कार्यवश शाम के बजाय, शाम को साढ़े छः के बजाय सुबह ली थी मैंने क्लास आपकी साढ़े आठ बजे। उस क्लास का डिस्क्रिप्शन वीडियो, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस क्लास का लिंक दिया है, तो फिर भी आपको नहीं मिले तो यहाँ पे आपको थंबनेल में नंबर भी मिलता है आपको nine three five two four double one nine zero two. तो आप लोग उस नंबर पे व्हाट्सएप करके भी क्लास का लिंक मांग सकते हैं, लेकिन क्लास ज़रूर देखिए क्योंकि तारतम्यता अगर नहीं बनेगी आपकी, कंटिन्यूएशन नहीं होगा तो आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्लास को अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो मैंने आपका BLIS और DLIS दोनों के पेपर कर लिए हैं, ठीक है बच्चों। हमने BLIS और DLIS दोनों का पहला और सेकंड पार्ट, फर्स्ट और सेकंड पार्ट हमने कर लिया है। अब हम करेंगे उसका थर्ड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में जैसा मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर आपको नंबर 2.4 पेज पर जाइए, 2.4 पेज से जाकर मैं आपको इस आज खोल देती हूँ कोलन, क्योंकि बच्चों की ये भी डिमांड थी कि मैम आप ना आ, क्लास को हाँ, कोलन को दिखाकर मैं आपको नंबर बनाया करूँ, तो ठीक है, हम लोग कोलन को दिखाकर नंबर मैं आपकी बना दूंगी, वो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। कोलन क्लासिफिकेशन, ये हमारी कोलन क्लासिफिकेशन ओपन हो रही है, ठीक है। एक एक क्वेश्चंस मैं लिखूंगी और उसके बाद हम उसका सॉल्यूशन करेंगे। ये कोलन क्लासिफिकेशन के तीन पार्ट है, आपको जो मिलेगी इसका पहला पार्ट आप छोड़ दीजिएगा। पहला पार्ट यानी जो ये दिख रहा है कोलन क्लासिफिकेशन, बेसिक क्लासिफिकेशन, यहाँ आपको ये दिखेगा इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलेगा पार्ट वन, उसको छोड़ दीजिएगा।
बिल्कुल भी टच नहीं करिएगा इस पार्ट वन को। और पार्ट वन कहाँ खत्म हो रहा है? एक पॉइंट एक सौ चौबीस पेज पे। ये एक पॉइंट अड़सठ है ना, एक पॉइंट एक सौ चौबीस पेज को आप अलग कर दीजिएगा क्वेश्चन करने के लिए। ये देखिए 1.98 आया पेज, 1.98 को भी छोड़ देना है हमने। मैंने बोला 1.124 तक है ये पार्ट, तो ये 1.124 तक हम इसको छोड़ देंगे। ये 2.16 आ गया, दो पॉइंट से हमें ये देख लेना है। टू पॉइंट है, वहां से हमारी कोलन क्लासिफिकेशन शुरू हुई है। दूसरा पार्ट है वो दो पॉइंट जहां से शुरू हो रहा है वहीं पे आप आ जाइए कि ये दो पॉइंट यानी कि ये आपका पार्ट शुरू हो गया है। ओके बच्चों, ये 122 पेज, एक पॉइंट एक सौ तेईस पेज और ये एक पॉइंट एक सौ चौबीस पेज। आप लोगों को पहले यही नहीं पता कि आपको देखना कहाँ से है, इसको छोड़ देना। जो कोलन क्लासिफिकेशन आपको मिलेगी इस पहले वाले पार्ट को छोड़ दीजिए। Like, subscribe and share student. Second, अगर आपको कल वाली क्लास नहीं मिली है तो कल वाली क्लास का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। छः क्लास लूंगी मैं वर्गीकरण यानी कोलन क्लासिफिकेशन और डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन की। सैटरडे तक वही क्लास चलेगी। आपको नहीं पता कि कैसे ढूंढना है तो जो कोई थोड़ा सा भी टेक्निकली जानता है उससे पूछेगा कि वीडियो का डिस्क्रिप्शन कैसे देखते हैं, वरना मैं आपको यहाँ दिखा दूंगी कि किस प्रकार से आपको बाकी क्लासेस खोजनी है। कोलन ये एक पॉइंट एक सौ चौबीस पेज जिसको टच भी नहीं करना। दूसरा पार्ट देखना जहां पे लिखा है पार्ट टू, वही आपको देखना है और कुछ नहीं देखना है। ये पार्ट टू है, सिर्फ यही देखना है आपको। यहाँ पे चैप्टर शुरू हो गया है, चैप्टर बुक नंबर, फिर उसके बाद में मेन क्लास, ये 2.4 पेज है जहां पे लिखा है मेन क्लास चैप्टर वन। इस चैप्टर को आप बहुत सारी मेन क्लासेस आपको मिलेंगी यहाँ से, जैसे आपको दिखाई दे रही है नेचुरल साइंस मेन क्लास कौन सी है, मैथमेटिकल साइंस मेन क्लास कौन सी है, फिजिकल साइंस को क्या बोलेंगे, बीजेड बोलोगे, सोशल साइंस मेन क्लास कौन सी है, या लैंग्वेज और लिटरेचर, लिटरेचर और लैंग्वेज है एनएक्स, ह्यूमैनिटीज मेन क्लास कौन सी है MZA, humanities and social science है एमजेड, और डेल्टा मेन क्लास है स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस। इस प्रकार बच्चों आपको ज़्यादातर मेन क्लासेस के नंबर तो यहीं मिल जाने वाले हैं। जो पहला वाला पार्ट है, चाहे BLIS वाले बच्चे या DLIS वाले, यहाँ जाकर आप ये देख लीजिए जो भी आपका टाइटल है उसको कौन पढ़ेगा। सबसे पहले हमें ये देखना है कि इस किताब को कौन पढ़ेगा, ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग हमें उसका नंबर बनाना है। अब मैं आपका पेपर है वो पेपर भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। जो पेपर मैं करा रही हूँ DLIS का वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ा है, BLIS का वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ा है। आप चाहें तो अभी जाके उसको निकाल सकते हैं। चलिए मैं आपको सबसे पहले कराऊंगी DLIS का पेपर। ओके बच्चों, ये है आपका DLIS जून 2019 का, और ग्रुप शायद 15 है कि 16 है, 16 होगा, ठीक है। पहले DLIS और हम इस पेपर का पार्ट 3 करने वाले हैं अभी। इसका हम कौन सा पार्ट करेंगे बच्चों? इसका हम अभी करेंगे पार्ट 3। ओके स्टूडेंट्स, तो पहला क्वेश्चन है आपका bibliography of vertebrata zoology. DLIS का है, पहला क्वेश्चन है bibliography of vertebrata zoology, bibliography of vertebrata zoology. ठीक है बच्चों, अब एक चीज ध्यान रखने की है, जो आपका पहला पार्ट है, 3 पार्ट में बटा होगा पेपर। DLIS का पहला वाला पार्ट होगा वो होगा आपका 10 नंबर का, दूसरा होगा 17.5 नंबर का, तीसरा होगा 22.5 नंबर का। हम ये 22.5, ये वाला मैं करा चुकी हूँ आपको, ये वाला करा चुकी हूँ, हम ये वाला कर रहे हैं 22.5 नंबर का। 7 में से 5, लेकिन आज कुछ बच्चों ने मुझे अपडेट किया कि मैम हमें केवल 4 ही क्वेश्चन करने हैं, तो 7 में से 4 तो बहुत ही आसान है आपके लिए करना। 7 में से 4 क्वेश्चन करना तो बहुत ही आसान है, आसानी से आप कर सकते हैं। पहले पार्ट को आप 2.4 पेज में जाइए, मेन क्लास देखिए, आ जाएगा। सेकंड पार्ट में स्पेस आइसोलेट होगा या टाइम आइसोलेट होगा, या तो स्पेस यानी चैप्टर नंबर आपका, आ, 4 या टाइम यानी चैप्टर नंबर 3 से आपको नंबर बनेंगे। और थर्ड पार्ट में कॉमन आइसोलेट आपके यूज होंगे। जो थर्ड पार्ट है, ये वाला पार्ट है, इसमें होंगे कॉमन आइसोलेट, सामान्य एकल। इसमें क्या यूज होगा बच्चों? इसमें यूज होगा कॉमन आइसोलेट। और इसमें क्या यूज होगा? इसमें यूज होगा आपका टाइम आइसोलेट, टाइम या स्पेस आइसोलेट। और जो बीलीव वाले हैं उसमें फेज रिलेशन भी होगा, इसमें बीलीव वालों के लिए phase relation only for BLIS वाले बच्चों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए टाइम और केवल स्पेस आइसोलेट। और जो 10 नंबर का है उसको जाइए 2.4 पेज पे या इंडेक्स में, और इसके नंबर आपको मिल जाएंगे, इसमें कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी बच्चों, ठीक है। तो चलिए <clears throat> स्टार्ट करते हैं हम अपना ये पेपर को सॉल्व करना। अब मैंने बताया आपको कि थर्ड पार्ट है वो किससे संबंधित है, कॉमन आइसोलेट से संबंधित है थर्ड पार्ट। तो हम कॉमन आइसोलेट क्या है और किस प्रकार से कॉमन आइसोलेट काम करते हैं वो सारा आप देखने वाले हैं। ओके बच्चों, सबसे पहले देखिए यहाँ पर मेन क्लास क्या होगी, यहाँ पर मेन क्लास होगी जूलॉजी, ठीक है। मेन क्लास कौन सी होगी आपकी, मेन क्लास आपकी होगी जूलॉजी। तो सबसे पहले हम मेन क्लास को ढूंढते हैं। 2.4 पेज पर जाकर, 2.4 पेज पे जाके अगर आप देखोगे तो जूलॉजी मेन क्लास है के, ठीक है। दिखा देख लेते हैं हम कि जूलॉजी मेन क्लास के है, ठीक है। यहाँ से हम आए हैं और ये देखिए के मेन क्लास मैं आपको दिखा दिखा के करा देती हूँ क्योंकि पिछली बार आपको समझ नहीं आया बच्चों को। तो ये है आपकी जूलॉजी मेन क्लास के, ये सी में आए हम। मेन क्लास ऐसे ढूंढोगे आप, सी के बाद आपकी सी फिजिक्स है, डी इंजीनियरिंग है, सी के बाद डी है, डी के बाद ई है, ई के बाद एफ है और जूलॉजी है के। तो हम इसी तरह चलेंगे जी एच आई जे के, ये आ गई जूलॉजी मेन क्लास, ठीक है। ये आ गई आपकी के जूलॉजी मेन क्लास। सबसे पहले आपको देखना होता है कि इसका फैसेट फॉर्मूला क्या दिया है, के पी कोलन ई कम टू पी, ठीक है। ये वाला फैसेट फॉर्मूला दिया है और पी कहाँ है, ये रे पी। अब हमारा है क्वेश्चन है हमारा bibliography of vertebrata zoology. Zoology तो मेन क्लास हमने देख ली, अब हम देखेंगे ये वर्टिब्रेटा का नंबर हम कैसे लाएं। तो ये देखिए इनवर्टिब्रेटा का नंबर है एक, देख रहे हो ना, इनवर्टिब्रेटा का नंबर है एक। चलिए नीचे जाके ढूंढते हैं वर्टिब्रेटा कहाँ मिलता है, चार नंबर में नहीं है, आपको यहाँ ढूंढना पड़ेगा वर्टिब्रेटा, और वर्टिब्रेटा का नंबर आपको मिलेगा नाइन में, एट नंबर और नाइन नंबर में आपका वर्टिब्रेटा मिल जाएगा आपको। ये नाइन नंबर में आप देखेंगे तो ये है वर्टिब्रेटा या प्रोकोडेटा। तो यहाँ पर आपका नंबर बन गया है वर्टिब्रेटा नाइन, और वो किस में मिला है, पर्सनालिटी में। और फॉर्मूला क्या है आपका, two with in bracket P colon E come two P.
ठीक है, यही फैसेट फार्मूला है, यही देखिए यहाँ पर फैसेट फार्मूला दिया था। अब आप ये बोलोगे कि मैम इतनी बड़ी मेन क्लास में से वर्टिब्रेटा आपके लिए ढूंढना मुश्किल है। कोई मुश्किल नहीं है। कैसे मुश्किल नहीं है? ये देखिए इसका इंडेक्स भी दिया है, जूलॉजी मेन क्लास का इंडेक्स भी दिया है, बाद में ये देखेंगे क्योंकि बहुत बड़ी मेन क्लास है तो ये इसका इंडेक्स दे रखा है, जितनी भी बड़ी मेन क्लास है। अब इंडेक्स में वी पर जाकर देखिए, C D E F G F, आप वी में आएंगे, P Q R S T U और वी, तो वी में आपको मिलेगा वर्टिब्रेटा। ये देखिए, नहीं इसमें फिर वो मिलेगा जो पहला वाला नंबर है ना, वो मिलेगा बच्चों। प्रोकोर डेटा है ना, प्रोकोर डेटा ढूंढते हैं अब हम। वर्टिब्रेटा नहीं मिला, कोई बात नहीं, यहाँ मिलेगा आपको प्रोकोर डेटा है बच्चों, प्रोकोर डेटा नाइन, ये रहा नाइन वन प्रोकोर डेटा, ठीक है ना, प्रोकोर डेटा है नाइन वन। चलिए एक बार चेक करते हैं, वहीं पे हमें मिला था वर्टिब्रेटा और प्रोकोर डेटा नाइन में। एक बार फिर से चेक करते हैं, nine one nine seven, nine seven से पहले आएगा नाइन सिक्स, उसके बाद नाइन फाइव फोर। हम चेक करते हैं नाइन वन क्या है, ये आ गया नाइन वन प्रोकोडेटा, और प्रोकोडेटा एंड वर्टिब्रेटा है नाइन, हम नाइन नंबर ही लगाएंगे क्योंकि प्रोकोडेटा नाइन वन है लेकिन प्रोकोडेटा एंड वर्टिब्रेटा है वो नाइन है, इसलिए हम केवल नाइन यूज करेंगे। अब हम फॉर्मूले में लगाएंगे के नाइन। बच गया है बिब्लियोग्राफी, वो कहाँ से लाओगे आप? वो आएगा आपका कॉमन आइसोलेट से। ये आप कॉमन आइसोलेट से लेंगे। कॉमन आइसोलेट कहाँ है? कॉमन आइसोलेट सबसे शुरू में दिए हैं, ठीक है। सेकंड पार्ट जहां शुरुआत हो रही है वहां पर दिए हैं आपके कॉमन आइसोलेट। ये मेन क्लास चल रही है आपकी डी इंजीनियरिंग, डी से पहले सी, फिर बी, फिर ए, उससे भी पहले कॉमन आइसोलेट आएंगे आपके। ये स्पेस आइसोलेट, ठीक है। अब आएंगे कॉमन आइसोलेट स्पेस के बाद, नो स्पेस से भी पहले ही है कॉमन आइसोलेट तो।
आ, ये इंडेक्स है स्पेस आइसो, जो बड़ी बड़ी है ना मेन Classes, उनका इंडेक्स दिया है बच्चों। ये common isolate, geographical division and this one is common isolate, page number 2.7 space. ये है बच्चों कॉमन आइसोलेट 2.5 और 6 पे ये है कॉमन आइसोलेट, ये 2.5। और ये ज़्यादातर जो DLIS वाले बच्चे हैं ये 2.5 में ही दिए होंगे आपको। और 2.5 में क्या मिलेगा आपको? बिब्लियोग्राफी का नंबर। और यहाँ आप देखोगे तो आपको बिब्लियोग्राफी का नंबर मिलेगा small A, small A bibliography, C है कॉन्कॉर्डेंस, डी है टेबल, ई है फार्मूला, एफ है एटलस, के है साइक्लोपीडिया, एम है पीरियोडिकल, एन ये आपको टेबल वैसे याद भी करनी होती है, एन सीरियल भी है और एन डायरेक्टरी भी है, दिख रहा है ना आपको। तो चलिए हम अपना नंबर बना लेते हैं। ये है स्मॉल ए, एसीआई इसको लगा देंगे डायरेक्ट, नंबर बनेगा के nine small A. Common isolate दो प्रकार के होते हैं, कॉमन आइसोलेट दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं anteriorizing common isolate, oh my god, एक तो आपके हैं एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट, ठीक है बच्चों, और दूसरे हैं पोस्टीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट। पहले तो हैं आपके एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट और दूसरे हैं आपके पोस्टीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट, ठीक है। जो एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट है 2.5 पेज एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट है और दूसरे हैं आपके पोस्टीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट। ये दिखा देती हूँ मैं आपको, ये है कॉमन आइसोलेट। तो ये है बच्चों आपके एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट। अब ये एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट कौन से कॉमन आइसोलेट होते हैं जो कि आ, यूज किए जाते हैं। ये एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट वो कॉमन आइसोलेट हैं जो यूज किए जाते हैं। देखिए एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट जो स्थान पक्ष से पहले, एप्लीकेबल बिफोर स्पेस फैसेट, ठीक है। दूसरे हैं आपके जो स्थान के बाद, एप्लीकेबल आफ्टर स्पेस फैसेट। तीसरा है जो टाइम के बाद। तो ये जो तीन कॉमन आइसोलेट दिख रहे हैं आपको, ठीक है, ये जो तीन कॉमन आइसोलेट आपको दिख रहे हैं, ये तो आपको यूज करने हैं स्थान पक्ष से पहले, और बाकी के कॉमन आइसोलेट हैं ये स्थान पक्ष से पहले, स्थान पक्ष के बाद और समय पक्ष के बाद। और बाकी के जो ये कॉमन आइसोलेट देख रहे हो ये हैं एनर्जी कॉमन आइसोलेट और पर्सनालिटी पोस्ट कॉमन आइसोलेट। इनको आप स्थान से पहले और बाद में कभी भी यूज कर सकते हो। केवल हमारी शर्त क्या है, हमारी शर्त सिर्फ इतनी है कि इनको यूज करने के लिए आप स्थान से पहले और स्थान के बाद कभी भी यूज कर सकते हो। केवल हम इसको आ, स्थान पक्ष से पहले और स्थान पक्ष के बाद कभी भी आप यूज कर सकते हो, लेकिन हम इसको केवल और केवल इसको हम बिना योजक चिन्ह से यूज करेंगे। इसको कनेक्टिंग सिंबल लगा के हम इसको यूज करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम आते हैं अपने बोर्ड पे। हमारा था पहला वाला टाइटल जो था हमारा वो था बच्चों दो मिनट लगेगी, एक मिनट रुक जाइए अब आप, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, दो मिनट रुक जाइए, एक मिनट। तो पहला वाला हमारा टाइटल था bibliography of vertebrata zoology, number बनेगा के नाइन स्मॉल ए। नंबर आपका बनेगा बिब्लियोग्राफी ऑफ वर्टिब्रेटा जूलॉजी का के नाइन स्मॉल ए, ठीक है। अब दूसरा टाइटल है आपका, दूसरा टाइटल है हमारा हैंडबुक ऑफ इनडायरेक्ट टेक्स्ट। दूसरा हमारा टाइटल है हैंडबुक ऑफ इनडायरेक्ट टेक्स्ट, ठीक है। दूसरा टाइटल है हमारा handbook of indirect text, BLIS का कर रहे हैं हम। दूसरा टाइटल है हैंडबुक of indirect tax. अब सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि ये डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स ये कहाँ, कौन सी मेन क्लास में आएगा? एक्स मेन क्लास में। इकोनॉमिक्स का पार्ट है, चाहे डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है, तो वो इकोनॉमिक्स का पार्ट होगा। ठीक है, जब आप जाओगे इकोनॉमिक्स में तब आपको एक्स के अंतर्गत सेवन टू नाइन मिलेगा indirect tax. Seven to nine personality है एक्स मेन क्लास की, यहाँ पर आपको मिल गया है इनडायरेक्ट टैक्स का नंबर। ठीक है बच्चों, ये हमें मिला है इनडायरेक्ट टैक्स का नंबर। अब हम X economics main class common isolate हम खोल लेते हैं, मेन क्लास को छोड़ते हैं। कॉमन आइसोलेट अगर हम देखेंगे तो कॉमन आइसोलेट में हैंडबुक का नंबर आपको मिलेगा स्मॉल वाई एट। अभी मैं खोल के दिखा देती हूँ, हैंडबुक का आपको नंबर मिलेगा स्मॉल वाई एट। ये आ गए हमारे कॉमन आइसोलेट। ठीक है, यहाँ पर हैंडबुक का नंबर अगर आप देखोगे, ये दिख रहा है आपको, ये डाइजेस्ट है, ये डाइजेस्ट है, ये हैंडबुक भी है। ये नंबर आपको मिलेगा हैंडबुक का नंबर स्मॉल वाई एट। ठीक है बच्चों, ये जो आपको दिख रहा है डाइजेस्ट, ये हैंडबुक भी है। इसके आगे जिसकी बुक में नहीं लिखा हुआ वो इसी के आगे लिख ले, डाइजेस्ट के आगे हैंडबुक, डाइजेस्ट के आगे आप लिख लीजिए हैंडबुक। ये जो पहले वाली टेबल है, जो एसीआई है, जिसके तीन प्रकार हैं, इनको आप बिना किसी योजक चिन्ह के जोड़ोगे, बिना किसी योजक चिन्ह के। लेकिन जो पहली वाली टेबल है, ये पर्सनैलिटी, मैटर, एनर्जी के बाद तो जुड़ सकती है, लेकिन स्पेस और टाइम से पहले नहीं। पहले स्पेस आएगा, स्पेस और टाइम बाद में आएँगे, पहले आएगा आपका एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट, जो स्थान से पहले आएँगे, जो स्थान से पहले आएँगे। ठीक है बच्चों, अब आपका दूसरा हम देखते हैं हैंडबुक ऑफ, तो ये है आपका स्मॉल वाई एट, तो नंबर बनेगा आपका X seven two nine small Y eight. ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है directory of public libraries, directory of public libraries.
Directory of public libraries, public का नंबर लाइब्रेरी मेन, मेन क्लास में जाएंगे आप, Library Science मेन क्लास में अगर आप जाते हैं तो Library Science मेन क्लास आपकी दी गई है 2.30 पेज पे, ठीक है, 2.30 पेज खोल लीजिए आपके पास अगर किताब है तो 2.30 पेज पे आपकी Library Science मेन क्लास दी गई है। ये जनरल या बिब्लियोग्राफी और ये Library Science. Library Science में क्या है बच्चों, डायरेक्टरी ऑफ पब्लिक लाइब्रेरीज। यहाँ पर अगर आप जाके देखोगे तो पब्लिक का नंबर आपको दिख रहा है पर्सनालिटी में, अगर आप जाएंगे तो पर्सनालिटी में आपको दिख रहा है लोकल, लोकल के आगे स्लैश करके लिख लीजिए पब्लिक। जो लोकल लाइब्रेरी है ये पब्लिक लाइब्रेरी भी कही जाती है। नंबर क्या बनाएंगे आप, डायरेक्टरी ऑफ पब्लिक है 2, ये है पर्सनालिटी में, और Library Science है मेन क्लास 2, ये है मेन क्लास। अब डायरेक्टरी का नंबर मिलेगा आपको कॉमन आइसोलेट में, जो पेज नंबर 2.5 में है। यहाँ नंबर बन गया 2 2, ये है मेन क्लास, ये है पर्सनैलिटी। अब डायरेक्टरी का अगर आप नंबर बनाते हो तो डायरेक्टरी का नंबर कितना है, इधर आ जाइए, डायरेक्टरी का नंबर है, कॉमन आइसोलेट खोलते हैं हम, पेज नंबर 2.5, सॉरी दो पॉइंट, ये कॉमन आइसोलेट आपके, और कॉमन आइसोलेट में देखेंगे आप तो डायरेक्टरी का नंबर आपका दिया है, ये है एंटीरियराइजिंग कॉमन आइसोलेट। मैं आपको खोल के इसलिए दिखा रही हूँ, डायरेक्टरी का नंबर हमें पता है कि डायरेक्टरी का नंबर स्मॉल एन है, स्मॉल एन है वो डायरेक्टरी का नंबर है, ठीक है। ये सीरियल और ये डायरेक्टरी आपको दिख रही है, सीरियल है, इसी के आगे डायरेक्टरी भी लिख लीजिए अगर नहीं लिखा आपके इसमें। ये मैंने कैसे ढूंढा, मैं गई डायरेक्टरी मैंने ढूंढा इंडेक्स में, और इंडेक्स में मुझे डायरेक्टरी का नंबर मिला स्मॉल एन और उस एन और उसके आगे लिखा था ए सी आई। और मुझे पता है एंटीरियराइजिंग कॉमन आइसोलेट को मैं बिना किसी योजक चिन्ह के जोड़ूंगी, small N A C I index से ढूंढा और लगा दिया स्मॉल एन। इस प्रकार से आपका बन गया डायरेक्टरी का नंबर, ठीक है बच्चों। टू टू स्मॉल एन, ये हम कर रहे हैं डिप्लोमा वाले बच्चों का पेपर, लेकिन डिप्लोमा और BLIS दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 पे आ गए हैं, annual statistics of African industries. Annual statistics question number 4 है, annual statistics Annual statistics of African countries, annual statistics of African countries. अब यहाँ पर मेन क्लास क्या बनेगी? मेन क्लास यहाँ आपकी बनेगी, हम स्टैटिस्टिक्स की बात कर रही हैं, कर रहे हैं एनुअल स्टैटिस्टिक्स की। अफ्रीकन इंडस्ट्रीज है बच्चों, कंपनीज नहीं है, ये है African industries, African industries. Industries main class X में एट दी गई है, ये मेन क्लास हो गई इंडस्ट्री, ठीक है। एक्स एट है वो इंडस्ट्री का नंबर हो गया है। अफ्रीका का नंबर स्पेस आइसोलेट में दिया है छः। एनुअल स्टैटिस्टिक्स अगर आप जाकर देखोगे, इसको फिर से मैं कॉमन आइसोलेट में आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर हम हैं कॉमन आइसोलेट में एनुअल स्टैटिस्टिक्स देखेंगे। ये देखिए, ये आपको दिख रही है स्टैटिस्टिक्स, और ये कौन से कॉमन आइसोलेट हैं? ये वो कॉमन आइसोलेट है जो स्पेस के बाद यूज किए जाएँगे। हमारा टाइटल है annual statistics of African industries, यानी ये वाली टेबल हम यूज करेंगे जो स्पेस के बाद यूज होगी। एनुअल स्टैटिस्टिक्स का नंबर है एस, ये है एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट। नंबर बनाएँगे आप X eight dot six small S, main class, personality, space A C I, anteriorizing common isolate. ये आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ बच्चों, आपको लिखना जरूरी नहीं है यहाँ, आपको मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ ये, बट आपको ये लिखना जरूरी नहीं है। Annual statistics of African industries, इस प्रकार से आप नंबर इसका बनाएँगे। नेक्स्ट है report of ministry of agriculture government of Madhya Pradesh. Report of ministry of agriculture government of Madhya Pradesh. Report of ministry of agriculture government of Madhya Pradesh. Report of ministry of agriculture government of Madhya Pradesh. ये कौन पढ़ेगा? दो पॉइंट चार पेज में जाकर देखेंगे तो केवल और केवल एग्रीकल्चर वाले बच्चे इस किताब को पढ़ेंगे, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर की किताब है तो एग्रीकल्चर हो गई आपकी मेन क्लास। मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट की है तो मध्य प्रदेश का नंबर स्पेस आइसोलेट से देखोगे तो ये आएगा फोर फोर फाइव फाइव, ये हो गया स्पेस आइसोलेट। रिपोर्ट की हम बात करें तो ये रिपोर्ट किसी भी मिनिस्ट्री की हो, अगर रिपोर्ट किसी मिनिस्ट्री की है तो एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट यानी कि ये वाली लगेगी। किसी भी मिनिस्ट्री की, चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर हो, वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, अगर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है तो आप लगाओगे X colon line small R. Ministry of finance की रिपोर्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट है या रिपोर्ट है, आप किसी भी मिनिस्ट्री या मंत्रालय की रिपोर्ट के लिए यही वाला नंबर आप लगाओगे, एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट। प्रशासनिक रिपोर्ट कहलाती है किसी भी मंत्रालय की रिपोर्ट। तो यहाँ हम नंबर बनाएंगे J dot four four five five और स्मॉल आर। रिपोर्ट का नंबर क्या मिला था हमें? स्मॉल आर मिला था ए सी आई में। वो कॉमन आइसोलेट जो स्थान पक्ष के बाद यूज किए जाएंगे, तो स्थान पक्ष हमने पहले लगा दिया है, मध्य प्रदेश का नंबर पहले हमने लगाया, उसके बाद हमने लगाई है रिपोर्ट। ठीक है, मेन क्लास में जाने की जरूरत ही नहीं है, दो पॉइंट चार पेज से ही मिल जाएगा आपको ये मेन क्लास। तो टू पॉइंट फोर पेज से ही आप ढूंढ लोगे कि एग्रीकल्चर मेन क्लास कौन सी है। जो कॉमन आइसोलेट है वो आप दो पॉइंट पाँच पेज पे आपको कॉमन आइसोलेट दिए गए हैं, वहां से आप देख लोगे। स्पेस आइसोलेट है वो आपका chapter number space isolate chapter four और शुरू हो रहा है शायद दो पॉइंट सात या सात से शुरू हो रहा है, दो पॉइंट सात पेज से। तो मध्य प्रदेश का नंबर मैंने देखा है स्पेस आइसोलेट से, मेन क्लास देखिए दो पॉइंट चार पेज से, और कॉमन आइसोलेट देखे हैं दो पॉइंट पाँच पेज से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ गए हैं, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः आपका है observation in Indian architecture. Observation in Indian architecture, ठीक है, इंडियन आर्किटेक्चर का number N A four four. Main class तो एन है, यानी ये कैनोनिकल क्लास है, मेन क्लास नहीं है, इसको बोलेंगे कैनोनिकल क्लास। इसमें मैं ये कैनोनिकल क्लास है एन ए और ये है आपका पी टू।
ठीक है, ऑब्जर्वेशन का नंबर हम कॉमन आइसोलेट से देख लेते हैं कि ऑब्जर्वेशन का नंबर कहाँ दिया गया है। कॉमन आइसोलेट में छोटी सी टेबल है, ज़्यादा बड़ी है नहीं। यहाँ आप देखोगे आपको ऑब्जर्वेशन का नंबर मिल रहा है स्मॉल एफ टू। ऑब्जर्वेशन का नंबर है स्मॉल एफ टू और ये कौन से कॉमन आइसोलेट है? एनर्जी कॉमन आइसोलेट, यानी हम इन्हें यूज करेंगे कोलन योजक चिन्ह के साथ। कोलन योजक चिन्ह के साथ यूज करोगे तो नंबर बनेगा आपका, यहाँ स्मॉल एफ है, ये है ए सी आई, नहीं सॉरी ये है पी सी आई, ये है E P C I, energy posteriorizing common isolate, जो कि कोलन योजक चिन्ह के साथ जुड़ेंगे। नंबर बनेगा N A four four colon small F. कहाँ से लिए स्मॉल एफ हमने? Sorry small F two, small F two, small F two हमने कहाँ से लिया? कॉमन आइसोलेट से। ध्यान रखिए कि जो पार्ट नंबर तीन है उसमें कॉमन आइसोलेट ही होगा आपका। सेवन नंबर क्वेश्चन है वो है criticism of Indian drama. Criticism of Indian drama. देखिए ड्रामा किसमें आएगा? लिटरेचर मेन क्लास में। ठीक है, ड्रामा आएगा आपका लिटरेचर मेन क्लास में। लिटरेचर मेन क्लास 2.4 पेज पे आप जाके देखोगे तो लिटरेचर मेन क्लास है ओ, और ड्रामा का नंबर वहां दिया गया है ओ मेन क्लास की पी टू में ड्रामा का नंबर दिया है two, O comma two. Sorry Iranian है बच्चों, इंडियन नहीं है, ईरानियन है ये, ईरानियन है ना, लैंग्वेज है ये। This is not Indian, this is Iranian, Iranian drama. तो ईरानियन हो गई आपकी लैंग्वेज और ईरानियन लैंग्वेज का नंबर है सोलह। ये आपकी लैंग्वेज है और इसका नंबर है बच्चों सोलह। और ये क्या है? ये है पी टू। नंबर आप बनाओगे ओ वन सिक्स, पी है ये, पी टू वो है, this one is P one, O one six comma two. Criticism का नंबर ढूंढते हैं कॉमन आइसोलेट में, ये मिल गया क्रिटिसिज्म का नंबर है स्मॉल जी।
colon small G. ये है ओ है आपकी मेन क्लास, पेज नंबर दो पॉइंट छियानवे पे है ये, देख लेना आप। ये है आपकी पी वन, ये हमने कौन से लिए, कहाँ से लिए, चैप्टर नंबर पाँच लैंग्वेज आइसोलेट से, लैंग्वेज आइसोलेट चैप्टर नंबर पाँच से हमने लिया है, जो कि पेज नंबर दो पॉइंट सत्ताईस पर है। ये टू वही मेन क्लास है, मेन क्लास ओ लिटरेचर से हमने लिए, ये दो पॉइंट छियानवे में मिल जाएगा आपको। और कोलन जी हमने लिया है वो है energy posteriorising common isolate. So O one six comma two colon G is the right answer. O one six comma two colon G. तो ये हमारा डी एल आई एस दो हज़ार उन्नीस जून और ग्रुप है आपका जून का ग्रुप सोलह का पेपर हो गया है कंप्लीट। पेपर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट मैं आपको कराने वाली हूँ बी एल आई एस का paper. Okay, B L I S June दो हज़ार उन्नीस ग्रुप थ्री पेपर है, ये है ग्रुप थ्री का पेपर। चलिए बच्चों बी एल आई एस का पेपर करते हैं। पहला है आपका क्वेश्चन नंबर वन है Marathi Gujarati dictionary of social work. Marathi Gujarati Marathi Gujarati dictionary of social work, Marathi Gujarati dictionary of social work. ठीक है बच्चों, अब देखिए इसका नंबर कैसे बनेगा। ये जो बी एल आई एस वाले बच्चे हैं, दो लैंग्वेज की डिक्शनरी आपकी आएगी ही आएगी। दो लैंग्वेज की डिक्शनरी का नंबर बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, हाँ देखो बच्चों, सबसे पहले पी लैंग्वेज में आएगी, आप लैंग्वेज आइसोलेट में जाइए। लैंग्वेज आइसोलेट या लैंग्वेज वाला जो चैप्टर है वो है चैप्टर नंबर पाँच, पेज नंबर दो पॉइंट छब्बीस। चलिए मैं दिखा देती हूँ आपको, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा। तो पेज नंबर दो पॉइंट छब्बीस और चैप्टर नंबर आपका पाँच देख लेते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है। ये है आपका लैंग्वेज आइसोलेट। लैंग्वेज आइसोलेट अब ये मराठी, गुजराती या जहीं जहां से भी लेनी है आपको, ये देखिए पेज नंबर दो पॉइंट सत्ताईस, छब्बीस से शुरू हुआ है और सत्ताईस पे खत्म, दो पेज का है ये लैंग्वेज आइसोलेट। अभी हमने ईरानियन देखा था तो सोलह नंबर लगाया था मैंने ईरानियन का, वो यहीं से देखा था, ये रहा सोलह। ईरानियन का आपको नंबर मैंने यहीं से बताया था। अब हम मराठी और गुजराती दोनों का नंबर यहीं से देखेंगे। देखिए मराठी का नंबर है वो है आपका एक सौ पचपन, वन फाइव फाइव, और गुजराती का नंबर है वो है एक सौ छप्पन। ठीक है, मराठी एक सौ पचपन और गुजराती एक सौ छप्पन। चलिए नंबर बनाते हैं हम। ये है वन फाइव फाइव, ये है one five six. Marathi Gujarati dictionary of social work. कैसे नंबर बनाएंगे? P one five five. P है मेन क्लास, मेन क्लास कौन सी है? लैंग्वेज या लिंग्विस्टिक बोलेंगे। वन फाइव फाइव है आपकी पर्सनालिटी, और पर्सनालिटी क्या है? लैंग्वेज, सॉरी पी तो आपकी लैंग्वेज या लिंग्विस्टिक मेन क्लास है, ये है आपकी मराठी का नंबर। पी मेन क्लास में जाएंगे तो कोलन फोर है, आपको नंबर मिलेगा मीनिंग, ये है एनर्जी में, फोर का मतलब है मीनिंग। ये हो गया मराठी भाषा की शब्दों का अर्थ, यानी डिक्शनरी, मराठी भाषा के शब्दों का अर्थ, कोलन फोर। लेकिन मराठी भाषा के शब्दों के अर्थ की ये हो गई डिक्शनरी स्मॉल के। स्मॉल के कहाँ से लिया है मैंने? कॉमन आइसोलेट में डिक्शनरी का नंबर दिया है स्मॉल के। कॉमन आइसोलेट जो पेज नंबर दो पॉइंट सात पे खत्म हो रहे हैं, दो पॉइंट छह से, सॉरी दो पॉइंट पाँच से शुरू हो रहे हैं और छह पे खत्म हो रहे हैं। तो यहाँ अगर आप आओगे तो डिक्शनरी का नंबर दिया है स्मॉल के, ये है पेज नंबर दो पॉइंट पाँच, खोल लीजिए। पांच पे आपको दिया दे रखा साइक्लोपीडिया, यहाँ पर आप कर लीजिए एनसाइक्लोपीडिया।
और डिक्शनरी भी यही नंबर है, स्मॉल के। डिक्शनरी एनसाइक्लोपीडिया कॉन्कॉर्डेंस भी यही नंबर है, साइक्लोपीडिया कॉन्कॉर्डेंस स्मॉल के। तो हमने ये नंबर बनाया है। ये भाषा है, कौन सी भाषा है? मराठी भाषा के शब्दों की डिक्शनरी। अब हमारी कौन सी रह गई? सोशल वर्क से रिलेटेड है डिक्शनरी। हमारी सोशल वर्क रह रही है और सोशल वर्क जो मेन क्लास है वो है एस एक्स। एस एक्स है सोशल वर्क मेन क्लास है। 2.4 पेज पे जाके देखेंगे तो आपको मिल जाएगी। एक मेन क्लास तो हो गई पस लैंग्वेज वाली, दूसरी मेन क्लास हो गई सोशल वर्क, सब्जेक्ट डिवाइस से लाएंगे। विषय विधि सब्जेक्ट डिवाइस से हम लाएंगे सोशल वर्क मेन क्लास को। ये हो गई भाषा, मराठी भाषा की डिक्शनरी जो सोशल वर्क से संबंधित है। दो अक्षर की जगह छोड़कर दूसरी लैंग्वेज आप जोड़ दोगे 156। ये है आपका बुक नंबर। पहला वाला प्रश्न थोड़ा सा ट्रिपिकल है, ठीक है। Marathi Gujarati dictionary of social work. जब भी दो भाषा की डिक्शनरी का नंबर आए, आप पहले जैसे मान लीजिए Hindi English dictionary P one five two colon four small के, और दूसरी भाषा इंग्लिश को दो अक्षर की जगह छोड़ के, ये तो आप याद कर लीजिए, ये दो भाषा की डिक्शनरी आएगी ही आएगी। ये नंबर जो मैंने बनाया है ये है हिंदी इंग्लिश डिक्शनरी का। जो दूसरा नंबर आपको दिख रहा है ये है हिंदी इंग्लिश डिक्शनरी का। तो दो भाषा की आएगी। ये हमने चैप्टर नंबर 5 से लिया, ये हमने चैप्टर नंबर 5 से लिया, और ये मेन क्लास है पी, पी यानी लिंग्विस्टिक। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना हिस्ट्री ऑफ यूरोपियन कल्चर। दूसरा क्वेश्चन है अपना history of European culture, history of European culture, question number 2। History main class है हमारी वी, वी है हमारी मेन क्लास। यूरोप का नंबर अगर आप जाकर देखोगे तो 5 है स्पेस आइसोलेट में। कल्चर का नंबर देखोगे तो 1 नंबर है कल्चर एंड सिविलाइजेशन, ठीक है, ये दिया है आपका एनर्जी में। History of European culture.
अब आप नंबर बनाओगे वी फाइव, यूरोप का इतिहास, कोलन वन उसका कल्चर, उसकी हिस्ट्री। स्मॉल we number दिया है आपका हिस्ट्री का, <clears throat> V five colon one small V. V five क्या है बच्चों? इतिहास का नंबर है, कोलन वन है कल्चर का नंबर, और ये कॉमन आइसोलेट से हमने लिया है, ये है आपका हिस्ट्री का नंबर। यूरोप के इतिहास का इतिहास, इसका मतलब ये है यूरोप के इतिहास का इतिहास। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर तीन। ये इजी है, ये वाला मुश्किल नहीं है। History of European culture, history main class में आप जाकर देखिए, ये वी मेन क्लास है और ये है एनर्जी, एक जो है ये एनर्जी है और ये है common isolate, A C I, anteriorizing common isolate. तीसरा क्वेश्चन है biography of Indian psychologist, biography of Indian psychologist, biography of Indian psychologist. आपकी साइकोलॉजी जो मेन क्लास है वो है एस। साइकोलॉजी मेन क्लास है हमारी, एस साइकोलॉजी है मेन क्लास। इंडिया का नंबर फोर फोर स्पेस से, बायोग्राफी स्मॉल डब्ल्यू नंबर है A C I, anteriorizing common isolate में बायोग्राफी का नंबर है। अब ये कौन से कॉमन आइसोलेट है, इसमें ये जो आपको बायोग्राफी ए सी आई है यह है बी फोर स्पेस, ये स्थान पक्ष से पहले लगने वाले कॉमन आइसोलेट हैं। ठीक है, तो आप इसको किस प्रकार से यूज करेंगे, इसका नंबर भी ऐसे बनेगा बेटे बच्चों, ये भी स्थान पक्ष से पहले वाला है। पहले मैं इसको बनाती हूँ, फिर दोबारा दूसरे वाले को फिर से करेंगे हम, ठीक। तो साइकोलॉजी मेन क्लास है एस, ठीक है, साइकोलॉजी मेन क्लास है एस, पहले हम लगाएँगे स्मॉल डब्ल्यू, फिर लगाएँगे फोर फोर। ये है मेन क्लास, ये है एंटीरियोराइजिंग कॉमन आइसोलेट यानी स्थान पक्ष से पहले, तो स्थान पक्ष से पहले तो ये हमने स्पेस आइसोलेट बाद में लगा दिया।
ओके, इसलिए हमने स्पेस आइसोलेट को बाद में लगा दिया है। ये जो हमने कॉमन आइसोलेट बनाया है ये भी इसको दो तरीके से नंबर बनेगा, ये भी इसमें स्थान बाद में लगेगा। कैसे लगेगा फिर बनाते हैं इसका नंबर वी कोलन वन, मतलब हिस्ट्री है यूरोप कल्चर की, किसी भी संस्कृति का इतिहास, उसकी हिस्ट्री यूरोप, इस प्रकार से नंबर बनेगा। V colon one small V five, history of European culture. सबसे पहले हमने यूरोप के कल्चर का नंबर ब-, बनाया, यूरोप के कल्चर का उसका इतिहास, देन हम स्पेस आइसोलेट को पहले जोड़ेंगे। दूसरा अगर बनाते हो, क्योंकि यहाँ कॉमन आइसोलेट की बात की जा रही है इसलिए हमने स्मॉल we से हिस्ट्री को लिया, लेकिन हम इसका नंबर इस प्रकार से भी बना सकते हैं बच्चों, वी फाइव कोलन वन, ये भी सही है, लेकिन यहाँ कॉमन आइसोलेट का यूज नहीं किया गया है, जबकि हमें थर्ड पार्ट में कॉमन आइसोलेट का यूज करना है। So this is the right, क्योंकि वो जानना चाह रहा है एग्जामिनर आपसे कि आपने कॉमन आइसोलेट पढ़ा है, आपको आता है, तो हम जो ऊपर वाला तरीका है इससे आप करेंगे। वी है हिस्ट्री, ये वन नंबर है कल्चर और सिविलाइजेशन का एनर्जी में, फिर ये स्मॉल we है कॉमन आइसोलेट जो स्थान से पहले लगेंगे, स्थान पक्ष से पहले वाले कॉमन आइसोलेट लगाया और पाँच हमने बाद में लगा दिया। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं हम, और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना Russian labour statistics for nineteen seventies. Russian labour statistics for nineteen seventies, Russian labour statistics for nineteen seventies जाएगा एक्स इकोनॉमिक्स में, लेबर का नंबर है नाइन एनर्जी में, रशिया का नंबर है फाइव एट स्पेस में, स्टैटिस्टिक्स आएगा आपका स्मॉल एस, ठीक है। ये समय के बाद वाले एसीआई आएँगे, एसीआई आफ्टर टाइम, और नाइनटीन सेवेंटीज को आप बोलोगे एन सेवन, ये है टाइम। नंबर बनेगा आपका बच्चों, एक्स है आपकी मेन क्लास, उसमें कोलन नाइन है लेबर, ये मेन क्लास है इकोनॉमिक्स, और ये नाइन नंबर है, ये है एनर्जी में दिया गया है लेबर का नंबर। इसके तीन सेक्टर भी दिए हैं, least concrete, more least concrete और स्टिल मोर लीस्ट कंक्रीट। तीन प्रकार के इसके नाइन के। नाइन में लेबर प्रॉब्लम्स को बताया है और लेबर से रिलेटेड सारे नाइन वन से लेके और नाइन सेवन एट तक लेबर से रिलेटेड नंबर आपको दिए हैं। तो आपका नंबर बना एक्स और कोलन नाइन, यानी कि लेबर से रिलेटेड क्या है, लेबर से रिलेटेड नंबर ये आपका बन गया है। फिर हम क्या बनाएंगे, dot five eight, single inverted comma and seven, फिर क्या बनाओगे, स्मॉल एस। ये वो कॉमन आइसोलेट है जो समय के बाद यूज किए जाएंगे। ये हो गया स्पेस, ये हो गया टाइम और ये हो गया कॉमन आइसोलेट आफ्टर टाइम। यहां पर आपको जो देखने वाली बात है, दिया हुआ स्टैटिस्टिक्स, तो आप ये देखिए ये वो वाले कॉमन आइसोलेट हैं जो टाइम के बाद यूज किए जाएंगे। ये रे anteriorizing common isolate applicable only after space, anteriorizing common isolate applicable only after time, और यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स का नंबर ये, ये भी स्टैटिस्टिक्स है, ये भी स्टैटिस्टिक्स है, लेकिन ये यूज की जाएगी स्पेस के बाद और ये यूज की जाएगी टाइम के बाद। ये लिख रखा है applicable only after time facet, और हमारे क्वेश्चन में क्योंकि टाइम दिया हुआ था इसलिए हमने टाइम के बाद वाला कॉमन आइसोलेट यूज किया है। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका बच्चों। क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया है डिस्कशन ऑन इंडियन लॉ। सारे के सारे कॉमन आइसोलेट है, मेन क्लास तो कुछ है ही नहीं। Discussion on Indian law, law main class है आपकी जेड, इंडिया का नंबर है फोर फोर जो पर्सनालिटी के रूप में यूज किया जाता है, और डिस्कशन का नंबर दिया गया है आपका ई पी सी आई में स्मॉल एफ फोर। चेक कर लेते हैं एक बार, ई पी सी आई में स्मॉल एफ फोर दिया है क्या डिस्कशन नंबर। ये है आपके एनर्जी कॉमन आइसोलेट और डिस्कशन का नंबर है स्मॉल एफ फोर। ठीक है, वापस से अपने क्वेश्चन में आते हैं। इंडियन लॉ का नंबर बनेगा जेड फोर फोर। तीन मेन क्लास है जहां स्थान पक्ष को पर्सनालिटी के रूप में यूज किया जाता है, एन, वी और जेड। इन तीनों में स्पेस को पर्सनैलिटी की तरह यूज किया जाएगा, पर्सनैलिटी की तरह यूज किया जाएगा, इसलिए डॉट नहीं लगेगा। याद कर लीजिए, ये कंपटीशन में भी आता है आपका। तो जेड डॉट फोर फोर नहीं किया मैंने, जेड फोर फोर किया। ई पी सी आई को कोलन से जोड़ेंगे इसलिए नंबर बन जाएगा colon small F four. Okay बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है experiment on millet harvesting. Question number छः। क्वेश्चन नंबर छः है experiment on millet harvesting. Experiment on millet harvesting, ठीक है। मिलेट का नंबर ये आपको जे मेन क्लास में मिलेगा। मिलेट का नंबर है जे थ्री एट सेवन पर्सनालिटी में, ठीक है। यह अनाज का एक प्रकार है, ज्वार या बाजरा। तो ये आपको मिला जे एग्रीकल्चर में जे थ्री एट सेवन। हार्वेस्टिंग का नंबर आपको एनर्जी में मिलेगा कोलन्स। हार्वेस्टिंग का नंबर आपको सेवन मिला है एनर्जी में, J three eight seven colon seven. Main class, personality, energy. रह गए अपने एक्सपेरिमेंट, यानी हमारे रह गए कॉमन आइसोलेट। चलिए कॉमन आइसोलेट की टेबल में जाकर देखते हैं। एक्सपेरिमेंट का नंबर है स्मॉल एफ थ्री, क्योंकि एनर्जी वाली टेबल में मिला है तो एनर्जी का हम योजक चिन्ह लगाएंगे स्मॉल एफ थ्री। ये है E P C I, energy posteriorizing common isolate. Seven number और लास्ट नंबर है वो है agriculture institute in India. Agriculture institute in India. सबसे पहले हम देखते हैं कोई भी क्वेश्चन आए इस किताब को कौन पढ़ेगा, इसको पढ़ेंगे एग्रीकल्चर वाले बच्चे, और एग्रीकल्चर मेन क्लास है जे।
इंडिया का नंबर है फोर फोर, यहाँ ये स्पेस ही होगा। इंस्टीट्यूट आप लाओगे कॉमन आइसोलेट से, और यहाँ पे कॉमन आइसोलेट्स में अगर हम जाते हैं तो इंस्टीट्यूट का नंबर आपको पर्सनैलिटी कॉमन आइसोलेट में इंस्टीट्यूशन का नंबर हमें मिल गया है और वो है स्मॉल डी, जिसको हम जोड़ेंगे कॉमा लगाकर। स्मॉल डी है आपका इंस्टीट्यूट का number P P C I, personality posteriorizing common isolate. Number बनाएंगे J dot four four comma small D. अभी तक मैंने आपका एक भी कमेंट नहीं देखा है। हाँ, अगर अब आपकी कोई क्वेरी है तो मैं अब आपका यूट्यूब के कमेंट्स देख रही हूँ। कहीं कुछ डाउट है, पिछले वाले क्वेश्चन भी जो मैंने अभी कराए तो आप पूछ सकते हो। Very good Ritu Chaudhary, very good, बहुत ही बढ़िया। Sunita Gujar, social work Y के एक्स है बेटा, एस एक्स है बेटा, दो पॉइंट चार में जाकर देखो तो सोशल वर्क अगर वाई एक्स है तो वाई एक्स लगाएंगे सोशल वर्क।
अब साइन्स ऑफ एजिंग क्या होता है, जैसे रिंकल्स पड़ना, पिगमेंटेशन दिखना या फिर फाइन लाइंस का आ जाना। Now this is where a product like this.
हाँ वाई एक्स है सोशल वर्क बच्चों, सही बोला है सुनीता तुमने। ओके, और बताइए, वाई एक्स है सोशल वर्क, बिल्कुल सही। और बताएं, इंस्टीट्यूट का नंबर नोट डाउन करिए दिव्या शर्मा। हमारे इंस्टीट्यूट का नंबर है नाइन थ्री फाइव टू फोर, सारे थंबनेल में होता है इंस्टीट्यूट का number nine three five two four double one nine zero two. For more details D L I S और बी एल आई एस की Classes है। डी एल आई एस है ग्यारह सौ निन्यानवे रुपीज़ का और ये है आ।